नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आपको बता दें कि अभी हाल ही में Sushant Singh Rajput की बहन ने कहा है कि वो Sushant Singh Rajput को इंसाफ दिलाकर ही रहेंगी। जी हां, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इन्होंने कहा है और इसके साथ साथ Sushant Singh Rajput के फैंस कैसे बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput को इस दुनिया से गए हुए एक लंबा अरसा बीत चुका है, लेकिन बावजूद इसके सीबीआई और एनसीबी इस केस में छानबीन कर रही हैं, लेकिन अभी तक Sushant Singh Rajput को किसी भी तरह से इंसाफ नहीं मिल सका है। और आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput के जो फैंस हैं वो भी बहुत ज़्यादा निराश हो रहे थे और सीबीआई से ये लोग लगातार डिमांड कर रहे थे कि सीबीआई को इस केस में सामने आकर के अब अपडेट देना चाहिए। इतना ही क्यों, आपको बता दें कि सुब्रमण्यम स्वामी जो हैं वो भी लगातार Sushant Singh Rajput केस में आवाज़ उठाते रहे हैं और उन्होंने भी कई बार कहा है कि Sushant Singh Rajput केस में सीबीआई को खुद सामने आकर के बताना चाहिए कि आखिर सीबीआई इस केस में छानबीन कहां तक कर रही है और इस केस में Sushant Singh Rajput को न्याय मिलेगा भी या फिर नहीं मिलेगा। और इसी बीच आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput की बहन ने कहा है कि हमें अभी भी इस न्याय की लड़ाई को लगातार लड़ते रहना है और उनका कहना है कि हम Sushant Singh Rajput के लिए अभी भी लड़ते रहेंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि आज जब Sushant Singh Rajput को इस दुनिया से गए हुए ग्यारह महीने से ज़्यादा होने वाला है, तभी भी Sushant Singh Rajput के फैंस लगातार उम्मीद लगाए बैठे हैं और उनको लगता है कि Sushant Singh Rajput केस में अगर कोई अभी भी इंसाफ कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ सीबीआई है। आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput केस में सीबीआई को बहुत ही ज़्यादा मशक्कत करके लाया गया था। जी हाँ, आपको बता दें कि ये मामला कोर्ट कचहरी तक भी पहुंचा था और तब जाकर के इस केस में सीबीआई को लाया गया था। लेकिन अब जब सीबीआई आ चुकी है तो उसके बाद भी देखने को मिल रहा है कि Sushant Singh Rajput केस सीबीआई के हाथ भी अभी तक ऐसी कोई बड़ी कामयाबी लगी नहीं है जिससे ये साबित हो सके कि आखिर Sushant Singh Rajput के साथ क्या हुआ था। और इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं कि Sushant Singh Rajput केस में एनसीबी ने एक से बढ़कर एक गिरफ्तारी जरूर की, लेकिन उसमें एक भी ऐसा कातिल नहीं था जिससे ये साबित हो सके कि जिसने Sushant Singh Rajput को खत्म किया हो। और इसी वजह से जो सुशांत के फैंस हैं वो सीबीआई और एनसीबी की तरफ देखते हैं तो उनको लगता है कि आज भी इन दोनों ही जांच एजेंसियों के हाथ पूरी तरह से खाली हैं और इसके साथ साथ इन दोनों से उम्मीद लगाना बिल्कुल बेकार है। और इसी वजह से Sushant Singh Rajput के फैंस काफ़ी निराश हो रहे हैं। लेकिन इसी बीच सुशांत की बहन ने कहा है कि हमें हारना नहीं है और हमें Sushant Singh Rajput के लिए न्याय की लड़ाई लड़ते रहना है। आपको बता दें कि एक बार फिर से उन्होंने फैंस की उम्मीदों में जोश डाल दिया है, जो कि लगातार Sushant Singh Rajput के लिए इंसाफ मांगते हुए थक चुके थे। और उनका ये कहना है कि हमें अभी भी इस न्याय की लड़ाई को जारी रखना होगा और सीबीआई से हमें गुहार लगानी होगी कि कैसे भी करके Sushant Singh Rajput केस में मुजरिमों को ना सिर्फ सामने लाया जाए बल्कि ये बताया जाए कि उनको कौन सी सजा होने वाली है। दोस्तों, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput केस में सीबीआई, एनसीबी, ईडी और भी कई तरह की जांच एजेंसियां इसमें जांच में जुटी हुई थीं, लेकिन बावजूद इसके अभी तक सिर्फ ये भी नहीं साबित हो पाया कि आखिर सुशांत ने खुद अपने आप को ख़त्म किया था या फिर किसी और ने इनको ख़त्म किया है। और इसी वजह से Sushant Singh Rajput के जो फैंस थे उनकी उम्मीदें टूट रही थीं। लेकिन Sushant Singh Rajput की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने एक बार फिर से उनकी उम्मीदों को उड़ान देने की कोशिश की है और उन्होंने कोशिश की है कि सुशांत के लिए न्याय की लड़ाई अभी भी जारी रखी जाए। तो आप हमें कमेंट करके बताना कि सुशांत को न्याय मिल पाएगा या फिर नहीं, आपको क्या लगता है। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।